उनको अंग्रेजी भासा बहुत अच्छी लगती थी और इसे सीखने के लिए भी अपने सहर में घूमने आए टुरिस्टों को गाइड करते थे और इंग्लिस से बाते करते थे अंग्रेजी सीखने के उनकी ललक इतनी थी कि सबेरे पांच बजे उठकर अपनी साइंकिल को सतर मिनट चला कर पास के एक होटल में बीदेशी टुरिस्टे के पास जाते थी और टुरिस्टों को गाइड करने का काम करते थे अधिकतर जैक मा उन टुरिस्ट से पैसे लेनी की बजय अंग्रेजी सीखा करते थे उन्होंने पहली जॉब इंग्लिस टीचर बन कर की जहां उन्हें दस से बारा डॉलर प्रती महीने बेतन मिलता था उनकी जीवन में एक नया मोड तब आया जब उन्होंने इंटरनेट को पहली बार देखा और तै किया कि इंटरनेट की दुनिया में ही अपने करियर बनाएंगी फिर अपनी एक कंपणी बनाई यलो पेज जो ठीक तरह से तो नहीं चली लेकिन यह सफलता के राह में मिली एक असफलता थी और बाद में अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकल अलीबाबा.com को बनाया जो आगे चलकर एक बड़ी भी साल e-commerce कंपणी बनी सुरवात में अलीबाबा के कॉंसेप्ट को अन्य इन्वेस्टर को समझाने में इन्हीं काफी समय लगा बहुत सारे इन्वेस्टर को मिलने के बाद 18 बड़े संस्थापकों ने 50,000 का इन्वेस्टमेंट किया इस कंपणी ने सुरवात 3 साल तक कोई रिवेन्यू नहीं बना और तक क Administration के बना झाहिंग लग्या एन्वेज ने 27 बàद aiल को अवे सरवात ने करोई च्लों 7 जर उन्वेस्टा पसे बना दुम संदLink से कंपवाइस्टर को अन्वेस्टर को अन्वेस्टर ओलापली दो लोगाह संबाइस्टा